अब ऐसी घटनाओं को देखकर तो यही लगता है कि जो मानसिक प्रदूषण है धीरे धीरे समाज के हर तबके के ऊपर हमला कर रहा है। लेकिन अगर यही प्रदूषण हवा में घुल जाए तो क्या हो, फिर आपके शरीर के ऊपर हमला होता है। और यही वजह कि दिल्ली में इन दोनों इमरजेंसी जैसे हालात बनने जा रहे हैं। पड़ोसी राज्य में जल रही पराली का असर अब दिल्ली एनसीआर पर होने लगा है। दिल्ली की हवा दिवाली से पहले ही खराब श्रेणी में पहुंच गई है। आनंद विहार में AQI लेवल 400 के पार पहुंच गया है। तो बढ़ते पॉल्यूशन के लेवल को कंट्रोल करने के लिए दिल्ली में ग्रैप वन लागू कर दिया गया है, यानी कि कई सारे जो कंस्ट्रक्शन के काम है उन पर अब रोक लगेगी। ठंड की आहट के साथ ही राजधानी दिल्ली में AQI लेवल बढ़ने से दिल्ली की हवा खराब होती जा रही है। तो यमुना नदी में भी पॉल्यूशन का लेवल बढ़ गया है। कई फीट तक यमुना में फैले सफेद झाग ने लोगों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। एक तरफ हवा में प्रदूषण, दूसरी तरफ दिल्ली में पानी में प्रदूषण, और दोनों ही प्रदूषण दिल्ली वालों के लिए खतरनाक है।
दिल्ली में अक्टूबर का महीना खत्म होने से पहले पहले प्रदूषण अब बढ़ने लगा है। दिल्ली के इस समय हवा और पानी दोनों जहरीली हो चुकी हैं। कई इलाकों में वायु की गुणवत्ता इतनी खराब है कि AQI का पारा 300 का आंकड़ा पार कर चुका है। इस समय हम आपको यमुना की तस्वीर दिखा रहे हैं, जहां पे सफेद जहरीला झाग जो है वो यमुना में चार-चार फीट तक तैर रहा है। जहां तक नजर जा रही है वहां तक यमुना में ये सफेद झाग तस्वीरों में दिखाई दे रहा है। हवा में जहर राजधानी दिल्ली में एकदम से अब घुलना शुरू हो चुका है। सुबह के समय कुछ भी देख पाना मुश्किल हो रहा है। जो लोग सुबह-सुबह अपने काम के लिए घरों से निकल रहे हैं वो गले में खराश महसूस कर रहे हैं, आंखों में जलन होने लगी है, क्योंकि राजधानी दिल्ली में एक बार फिर से प्रदूषण का सीजन लौट आया है।